हेलो फ्रेंड्स, इससे पहले लेक्चर में हम लोगों ने बात करी थी कि आपका मार्कर होता क्या है और मार्कर मेकिंग होती क्या है। ठीक है, आज हम बात करेंगे कि मार्कर जो है वो कितने टाइप से अपनी मार्किंग करता है। आज हम अपने इस लेक्चर में ये पढ़ेंगे कि हमारा मार्कर जो है वो कितने टाइप से अपनी मार्किंग करता है, मार्कर मोड क्या क्या होते हैं, स्प्रेडिंग टेक्निक हमारी कौन कौन सी होती है, सिमेंट्री और एसिमेंट्री ऑफ फैब्रिक और गारमेंट को किस तरीके से हम स्प्रेड करते हैं, उनको किस तरीके से रखते हैं कटिंग करने के लिए। ठीक है, तो आज हम इस बारे में बात करेंगे। सबसे पहले हमारा कि मार्कर्स टाइप, जो मार्कर है वो कितने टाइप से वो मार्किंग करता है। इसमें सबसे पहले दिया हुआ है आपका ओपन मार्कर। ठीक है, इसमें क्या दिया हुआ है आपका सबसे पहले ओपन मार्कर। इसमें क्या बोला है, marker made with full pattern pieces. जो हमारा जो मार्कर है वो क्या बनाता है, वो पूरे पैटर्न के टुकड़ों से अपना जो मार्कर है वो बनाता है। अगर जो हमारे ओपन मार्कर होते हैं उसमें क्या बनाया जाता है, उसमें मार्कर बनाता है विथ फुल पैटर्न पीसेस, वो फुल पैटर्न पीसेस बनाता है ओपन मार्कर में। ठीक है, इसके बाद हम बात करते हैं सेकंड क्लोज मार्कर। जो क्लोज्ड मार्कर है उसमें क्या होता है, marker made with half garment part pieces for lay along the fold of the tube, bracket में ट्यूबलर निट। इसमें क्या चीज़ बोली गई है कि जो आपके क्लोज, जो आपके क्लोज मार्कर है उसमें किस तरीके से वो बनाता है, इसमें ट्यूब के जो आपका ट्यूब के जैसे, मतलब आप बोल सकते हो कि जो आपके टैबलर निट, मतलब जो आपके ट्यूब के जो आपके कपड़े होते हैं, ठीक है, उनके साथ क्या करते हो आप, उसको फैला देते हो। फैलाने के लिए आप क्या करते हो, आपका जो हाफ गारमेंट है, आपका हाफ गारमेंट का जो पार्ट है उसके टुकड़े को बनाते हो। इसमें ये चीज़ बोली गई है कि क्लोज मार्कर में क्या करते हैं, जैसे आपको इस फिगर में दिखाया गया है, आपका जो फैब्रिक है उसको ऑन फोल्ड करते हैं और उस पर सिर्फ आपका जो आपका जो पैटर्न है वो क्या करते हैं, सिर्फ उसका हाफ फोल्ड करके उसको रख के और तब उसको हम बनाते हैं। आपका सिर्फ हाफ गारमेंट को ही रख के उसको बनाया जाता है। तो ये था आपका क्लोज एंडेड। क्लोज एंडेड में क्या करते हैं, आपका हाफ गारमेंट जो होता है उसको रख के बनाते हैं। लेकिन जो आपका ओपन मार्कर है उसमें क्या करते हैं, उसमें फुल पैटर्न पीस को रख के बनाया जाता है। ठीक है, ये इन दोनों में डिफरेंस है। जो आपका ओपन मार्कर है उसमें आपका फुल पैटर्न पीस को बनाया जाता है, लेकिन जो आपका क्लोज मार्कर है उसमें सिर्फ आपका जो हाफ, इसमें लिखा हुआ है ना कि marker made with half garment Garment part pieces for the lay along the fold of the tube. वो क्या करता है, उसको फोल्ड करके आपका जो ट्यूबलेट जो आपकी जो निट है उसको फोल्ड करता है, ठीक है। उसका सिर्फ क्या करता है, आपका अगर फ्रंट बॉडी है, ठीक है, उसको बनाना है तो वो क्या करेगा, उसको हाफ फोल्ड करेगा, आपके जो गारमेंट है उसको हाफ फोल्ड करेगा, उसके बाद वो उसको बनाता है, ठीक है। तो जो आपका क्लोज मार्कर उसमें यही चीज़ बताया गया है कि ये आपका हाफ गारमेंट पार्ट जो होते हैं पीसेस को उनको बनाता है, लेकिन जो आपका ओपन मार्कर है उसमें क्या करते हैं, उसमें फुल पैटर्न पीसेस को बनाया जाता है। अब हम बात करते हैं कि आपका मार्कर मेकिंग कितने टाइप से करी जाती है। आपकी जो मार्कर मेकिंग है, ठीक है, ये आप दो तरीके से आप इसको कर सकते हो। सबसे पहले है ये आपकी मैनुअली प्रोड्यूस, कि आप इसको मैनुअली प्रोड्यूस कर सकते हो, आप इसको हाथ से की जा सकती है। दूसरी है आपकी कंप्यूटराइज्ड मार्कर मेकिंग कैड के थ्रू, ठीक है। आप लोगों ने इसको दो टाइप से आप इसको कर सकते हो। पहला आप इसको हाथ अपने आप कर सकते हो मैनुअली, ठीक है। दूसरा आप इसको कंप्यूटराइज्ड कर सकते हो, आप इसको कैड की हेल्प से आप मार्किंग जो है वो कर सकते हो। इसके बाद हम बात करते हैं मार्कर मेकिंग की, कि आपका मार्कर मेकिंग होता क्या है, ठीक है। इसमें हमारे कुछ पॉइंट है जिसको हम यहाँ पे डिस्कस करते हैं। सबसे पहला पॉइंट है हमारा क्रिएट ऑन मार्कर पेपर और डायरेक्टली ऑन फैब्रिक प्लाई। इसमें बोला गया है कि जो आपका जो आप काम मैनुअली करते हो, ठीक है, इसमें मार्कर क्या करता है, वो सबसे पहले जो मार्किंग करता है या तो वो पेपर पे करता है या फिर वो सीधा उसको जो फैब्रिक की जो प्लाई होती है उस पर वो बनाता है। तो इसमें क्या चीज़ बोला गया है कि जो मार्कर है या तो वो अपना काम डायरेक्टली किस पे करता है, पेपर पे करता है, मार्कर पेपर पे, ठीक है, या फिर वो क्या करता है, वो जो फैब्रिक की जो आपकी प्लाई होती है वो डायरेक्ट उस पर बनाता है। उसके बाद सेकंड पे सेकंड पॉइंट आपको का बोला गया है ट्रेसिंग बाय पेंसिल और टेलर्स चौक। इसमें क्या चीज़ बोली गई है, इसको क्या किया जाता है, इसको या इसको पेंसिल या फिर जो आपकी टेलर चौक है उससे इसको क्या किया जाता है, इसको ट्रेस किया जाता है। थर्ड पॉइंट है आपका टाइम कंज्यूमिंग। आप लोग जानते हो अगर आप कोई भी काम हाथ से करते हो एज़ कंपेयर टू आपके कंप्यूटर की तुलना में या फिर आपके मशीन की तुलना में, तो आप क्या करोगे, आपको टाइम ज़्यादा लगेगा। मैनुअली काम करने में टाइम ज़्यादा लगता है एज़ कंपेयर टू अगर वही काम मशीन की तुलना मशीन से किया जा रहा हो, ठीक है। तो जो आपका मैनुअल मार्कर है इसमें ये टाइम कंज्यूमिंग होता है, इसमें आपका समय ज़्यादा लगता है। इसके बाद है आपका fourth point subject to error. जो काम आप हाथ से करते हो उसमें गलती होने का जो संभावना होती है वो थोड़ी ज़्यादा होती है, जैसे पैटर्न ओवरलैप होना, ग्रेन लाइन, poor line definition, omission of pieces. ये आपके कुछ सब्जेक्ट है जिनमें एरर होने की जो संभावना है वो आपकी थोड़ी बढ़ जाती है जब आप काम हाथ से करते हो। उसके बाद है आपका fifth point, accuracy depend on individual skill, कि आपकी जो एक्यूरेसी है वो किस पे डिपेंड करती है, इंडिविजुअल की स्किल पर। इसमें बोला गया है कि व्यक्ति के जो स्किल है उस पर निर्भर करती है उसकी एक्यूरेसी। जो एक्यूरेसी है वो किस पर निर्भर करती है, इंडिविजुअल स्किल, जो काम करने वाला है उसकी स्किल पर हमारी जो एक्यूरेसी है कि हमारा पैटर्न सही बनेगा, ये उस पर निर्भर करता है। तो जो आपका मैनुअल मार्कर जो है इसमें आपके ये पाँच पॉइंट आते हैं कि या तो वो सीधा बनाता है पेपर पे या फिर वो डायरेक्टली किस पे करता है, फैब्रिक की प्लाई पे अपना क्रिएट करता है मार्कर, ठीक है। फिर उसके बाद वो क्या करता है, वो ट्रेस करता है पेंसिल या फिर टेलर चौक की हेल्प से, जिसमें उसको टाइम भी लगता है और इसमें आपके एरर होने, सब्जेक्ट एरर होने की संभावना थोड़ी ज़्यादा होती है, पैटर्न ओवरलैप पे या फिर ग्रे लाइन पे, पुअर लाइन डेफिनेशन पे, ओमिशन ऑफ पीसेस पे, ठीक है। एक्यूरेसी किस पे डिपेंड करती है, इंडिविजुअल स्किल, कि जो काम करने वाला है उसकी इंडिविजुअल स्किल पर हमारी जो एक्यूरेसी है, जिसको आप हिंदी में बोलते हो सटीकता, वो निर्भर करती है। इसके बाद आता है हमारा कंप्यूटराइज्ड मार्कर। इससे पहले जो हमने पढ़ा था वो था हमारा मैनुअल मेथड जो आप हाथ से करते हो। अब आता है आपका कंप्यूटराइज्ड मार्कर जो आप कंप्यूटर की हेल्प से करते हो, जो आप कैड के द्वारा करते हो। सबसे पहला पॉइंट है इसमें एक्यूरेट, कि जो आप कंप्यूटर की हेल्प से जो बनाते हो वो एक्यूरेट होते हैं, ठीक है। उसमें गलती होने की जो संभावना होती है वो बहुत कम होती है। सेकंड पॉइंट है आपका शॉर्टेस्ट रिस्पॉन्स टाइम, कि सबसे कम प्रतिक्रिया समय, कि इसमें जो आपका टाइम जो लगता है वो कम हो लगता है एज़ कंपेयर टू अगर आप वो चीज़ हाथ से करोगे। हाथ से करने में और मशीन से करने में बहुत अंतर होता है। जो काम आप मशीन से करते हो वो काम आपका जल्दी होता है एज़ कंपेयर टू जो काम आप हाथ से कर रहे हो। उसके बाद है थर्ड पॉइंट आपका डायरेक्ट और डिजिटलाइज्ड। इस ये आपका डायरेक्ट है और डिजिटल है, ठीक है। इसके बाद है आपका fourth point, manipulate image to determine best utilization, no overlapping और नो ओमिशन। इसमें क्या बोला गया है कि आप इसको मैनिपुलेट कर सकते हो इमेज को बेस्ट यूटिलाइजेशन की, उसमें आपका ना तो इसमें ओवरलैप होता और ना ही इसमें आपकी कोई भी गलती होती। तो इसमें यही चीज़ बताई गई है कि इसमें इसको आप सबसे ज़्यादा आप इसको क्या कर सकते हो, इसको यूटिलाइज कर सकते हो।
आप इसकी जो इमेज है मतलब आप इसको बेस्ट यूटिलाइज कर सकते हो। आपकी जो इमेज है, आप इसमें किसी भी तरीके से आप इसको मॉडिफाई कर सकते हो, आप इसमें चेंजेस ला सकते हो, इसको मैनिपुलेट कर सकते हो, ठीक है, बिना किसी ओवरलैपिंग और बिना किसी ओमिशन, मतलब बिना किसी आप इसके चूक के इसको आसानी से आप इसमें चेंजेस कर सकते हो, जो अगर आप उस चीज़ को कंप्यूटर पे कर रहे हो। उसके बाद है आपका next point, parameter style size E T C for marker are enter into the computer. इसमें क्या चीज़ बोली गई है कि इसमें मार्कर के लिए पैरामीटर जो होते हैं, इसमें मार्कर के लिए आपके कंप्यूटर में पहले से ही आपका जो स्टाइल है, साइज है, ये सब उसमें एंटर किए रहते हैं, जिससे जो आपका काम करने का जो तरीका है, काम करने का जो आपका आ, बोल सकते हो आपका जो काम है उसको करने में आपको आसानी मिलती है, आपका काम जल्दी से होता है। पहले से ही जो कंप्यूटर होता है उसमें आपका जो स्टाइल है, आपका पैटर्न का स्टाइल आप किस तरीके, उसमें बहुत सारी चीज़ें आपके पैटर्न से रिलेटेड उसमें पहले ही फिक्स होती है, ठीक है। उसके बाद आपका नेक्स्ट है कैन बी प्रिंटेड, रिकॉल और मॉडिफाई। इसमें बोला गया है कि इसको प्रिंट, रिकॉल और आप इसको मॉडिफाई, इसको किया जा सकता है। हम इसको आसानी से प्रिंट करके देख सकते हैं, इसको रिकॉल करके देख सकते हैं, इसको मॉडिफाई करके देख सकते हैं। इसके बाद है हमारा last point, criteria can be set by technical, can be use to determine fabric requirement. जो हमारा क्राइटेरिया है वो हम किसके द्वारा सेट करते हैं, उसको हम टेक्निकल के द्वारा हम उसको सेट करते हैं। और इसमें क्या बताया है कि ये कपड़े की आवश्यकता को निर्धारित करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। जो हम क्राइटेरिया जो सेट करते हैं वो किसके लिए सेट किया जाता है, ये हमारे कपड़े की जो आवश्यकता होती है उसको डिटरमाइन करने के लिए हम इसको क्या करते हैं, हम इसको सेट करते हैं, ठीक है। ये था हमारा कंप्यूटर कंप्यूटराइज्ड मार्कर कि हमारा कैड के द्वारा हम किस तरीके से अपना जो मार्किंग है वो करते हैं। अब हम बात करते हैं कि जो हमारा मार्किंग मार्कर मोड है, अब तक हमने क्या पढ़ा, हमने पढ़ा कि हमारा मार्कर क्या होता है, मार्कर मेकिंग क्या होती है, आप मार्कर मेकिंग जो है वो कितने टाइप से कर सकते हो, आप उसको दो टाइप से कर सकते हो, आप उसको मैनुअली कर सकते हो या फिर आप उसको कैड के थ्रू कर सकते हो। अब हम पढ़ेंगे कि मार्कर मोड जो आपके, आपको इसको करने के कितने तरीके हैं, ठीक है। सबसे पहला जो मोड है हमारा वो है nap slash one slash way, nap one way, ठीक है। ये है हमारा सबसे पहला मेथड। इसमें क्या बताया गया है, the nap slash one slash way marker abbreviation N O W. हम इसको नैप वन वे को हम क्या बोल सकते हैं, एन ओ डब्ल्यू भी बोल सकते हैं। Is made With every pattern place with the down direction of the pattern in the same direction. इसमें क्या चीज़ बोली गई है कि पैटर्न के जितने पैटर्न के जो डाउन डायरेक्शन के साथ जो आपका पैटर्न है आप उसको क्या करते हो, पैटर्न को आप डाउन डायरेक्शन के साथ एक ही डायरेक्शन में रखे जाते हैं। आपका जितने भी आपके पैटर्न है, आपको जितने भी पैटर्न आपको एक साथ बनाए बनाने हैं, आप उनको क्या करते हो, आप उनको डाउन डायरेक्शन में एक साथ उनको रखते हो। जैसे कि आपको यहाँ पे इस जो आपकी इमेजेस में दिखाया भी हुआ है कि आपके जितने भी पैटर्न हैं उनको क्या किया हुआ है, उनको डाउन डायरेक्शन में एक साथ रखा गया है। ठीक है, ये है आपका सबसे पहला पॉइंट कि जो आपका नैप वन वे जो मेथड है आप इसको एन ओ डब्ल्यू भी, तो जो हमारा ये नैप वन वे जो मोड है इसको हम क्या बोल सकते हैं, इसको हम एन ओ डब्ल्यू भी बोल सकते हैं। और इसमें क्या बताया गया है कि हमारे जितने भी पैटर्न हैं हम उनको क्या करते हैं, हम इनको डाउन डायरेक्शन में एक साथ रखते हैं। आपकी जो डाउन डायरेक्शन है आप उनको उसी डायरेक्शन में एक साथ इसको रखते हो और आपके जो जितने भी आपके पैटर्न है और उनको तब फिर बनाते हो। ठीक है, आपका ये फर्स्ट पॉइंट में यही चीज़ बोली गई है कि आपके जितने भी पैटर्न है आप उनको क्या करते हो, एक साथ आप उनको सेम डायरेक्शन में डाउन डायरेक्शन में आप उनको रखते हो। उसके बाद आपका सेकंड पॉइंट है, this mode is necessary for fabric that are asymmetric. इसमें क्या बोला गया है कि आपके जितने भी आपके पैटर्न है, ठीक है, ये आपका जो मोड है ये आपका किन कपड़ों पे किया जाता है, इसको करने की जो आवश्यकता होती है, जो नेसेसिटी होती है, ये हमेशा आपका जितने भी आपके एसिमेट्रिक जो फैब्रिक होते हैं ये आपका मोड उन पे किया जाता है। आपके एसिमेट्रिक फैब्रिक के लिए आपका हमेशा नैप वन वे जो आपका मोड है आपका वो इस्तेमाल किया जाता है। ठीक है, this made is necessary for fabric that are asymmetric. जितने भी आपके एसिमेट्रिक फैब्रिक है उस पर आपको किस मोड की ज़रूरत पड़ती है, आपको इस पर नैप वन वे या फिर आप बोल सकते हो एन ओ डब्ल्यू जो आपका मोड है आप उसको अप्लाई करते हो। उसके बाद आपका थर्ड पॉइंट है, all pattern are placed on grain and in the down direction which is usually toward the left edges starting point where the legend is written. इसमें क्या बोला गया है कि आपके जितने भी आपके पैटर्न हैं आप उनको क्या करते हो, आप उनको ग्रेन लाइन पर रखते हो और उसको डाउन डायरेक्शन में रखे जाते हैं। आपके जितने भी पैटर्न हैं आप उनको क्या करते हो, आप उनको ग्रेन लाइन पे रखते हो। जो आपकी ग्रेन लाइन है आप उनको उस पर रखकर आप उसको डाउन डायरेक्शन में रखते हो। जो आमतौर पर क्या किया जाता है, ये आपका आमतौर पर ये आपके जो लेफ्ट एजिस है जो आपके बाएँ किनारे की ओर होता है।
ठीक है, ये आपके फैब्रिक में किस साइड होते हैं, ये आपके फैब्रिक में जो आपका लेफ्ट एजिस है उस साइड ये रखे जाते हैं। ठीक है, इसके बाद बोला गया आपका last point, the nap one way mark is the highest quality but least efficient of the three nap direction of a marker. इसमें क्या बोला गया है कि जो आपका वन वे सॉरी जो आपका नैप वन वे मार्कर जो है ये आपका हाईएस्ट क्वालिटी या आपका आप बोल सकते हो सबसे हाईएस्ट गुणवत्ता वाला आपका मोड है, लेकिन एक मार्कर के लिए तीन नैप जो डायरेक्शन है उसमें कम से कम मतलब उसको इनमें कम से कम उसको ये चीज़ आनी चाहिए, इसमें ये चीज़ बोले कि but least efficient of the three nap direction of a marker, कि उसको कम से कम ये जो आपकी नैप डायरेक्शन है उसको इनके बारे में पता होना चाहिए। इसमें क्या चीज़ बोली गई है कि जो आपका नैप वन वे जो है ये आपका सबसे ज़्यादा हाईएस्ट क्वालिटी वाला ये मार्कर है, ठीक है, लेकिन जो आपका जो मार्कर है उसके लिए तीन नैप दिशाओं जो आपकी डायरेक्शन है, डायरेक्शन में कम से कम उसको उसको इफिशेंट होना चाहिए, उसको ये चीज़ आनी चाहिए, ठीक है। ये था आपका one way nap one way जो मोड है वो क्या होता है। इसमें आपके जितने भी पैटर्न आप उनको क्या करते हो, आप उनको डाउन डायरेक्शन में रखते हो, और ये आपका किस पे अप्लाई किया जाता है, ये आपका एसिमेट्रिक फैब्रिक पे अप्लाई किया जाता है, ठीक है। इसके बाद हम पढ़ेंगे नैप आइदर वे। अब हम स्टार्ट करते हैं अपना नैप आइदर वे, ठीक है। ये आपका सेकंड मोड है आपका मार्किंग करने का। इसमें सबसे पहला पॉइंट है the nap slash either slash way marker abbreviated N E W. Nap either way को हम किस उसमें भी बोल सकते हो, आप इसको एन ई डब्ल्यू के नाम से भी बोल सकते हो। Is made where where there is no restriction of which way the pattern are oriented. इसमें क्या चीज़ बोला गया है कि जो आपका ये जो आपका नैप आइदर वे जो है आप इसको आप इसको वहाँ पे बना सकते हो जहाँ पैटर्न आप किसी भी आप डायरेक्शन में आप रखो, इसके लिए आपका कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है कि आप अपने जो आपका पैटर्न है आप अपने पैटर्न को किसी भी डायरेक्शन में आप इसको रख सकते हो। इसमें आपका कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं होती, आपके ऊपर कोई भी प्रतिबंध नहीं लगाया जाता, आप अपने पैटर्न को किसी भी डायरेक्शन में आप इसको रख सकते हो। जैसे कि आपके इस फिगर में आपको दिखाया गया है कि आपका जो पैटर्न है वो आपका किसी भी डायरेक्शन में देखिए आपका रखा हुआ है। आप इसको अप डायरेक्शन में रखो या फिर आप इसको डाउन डायरेक्शन में रखो, आपका जो पैटर्न है उसको हर एक डायरेक्शन में क्या किया है, दिखाया गया है।
ठीक है, इसके बाद है हमारा second point, the pattern way. जो आपका पैटर्न है, आपका पैटर्न जो है उसको हर डायरेक्शन में इसमें दिखाया गया है। जैसे आप देख सकते हो एरो की हेल्प से जो आपकी इमेज है उसमें दिखाया गया है कि आपके पैटर्न अप डायरेक्शन में भी रखे हुए और उनको डाउन डायरेक्शन में भी रखा हुआ है। तो इसमें यही चीज़ बोली गई है कि जो आपका नैप आइदर वे है, आप पे इसमें कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं होती, कोई प्रतिबंध नहीं होता, आप इसको किसी भी वे में आप इस आपके जो पैटर्न आप उनको ओरिएंटेड कर सकते हो, आप उनको रख सकते हो। ठीक है, इसके बाद है हमारा second point, the pattern may be oriented either down और up, place wherever they fit first, only marking और only marking sure that the pattern are on grain. इसमें क्या चीज़ बोली गई है कि आप अपने पैटर्न को या तो आप नीचे रख सकते हो या फिर आप उसको ऊपर की साइड रख सकते हो। ठीक है, आप इसको किसी भी तरीके से आप इसको क्या कर सकते हो, आप इसको ओरिएंटेड कर सकते हो, आप इसको रख सकते हो जहाँ कभी भी वे मतलब जहाँ पर भी आपके ये जो पैटर्न है वो अच्छी तरीके से फिट होते हैं, आप इसको फिट के अकॉर्डिंग आप इसको कहीं पर भी आपको आप इसको एडजस्ट कर सकते हो। केवल आपको ये चीज़ श्योर करनी पड़ती है कि जो आपके पैटर्न है वो आपके ऑन ग्रेन पर हो। ठीक है, आपका जो नैप आइदर वे जो आपका मोड है, आप इसमें सिर्फ यही चीज़ आप सुनिश्चित करते हो कि आपका जो पैटर्न है वो ऑन ग्रेन लाइन पर हो। आप इसको किसी भी डायरेक्शन में आप इसको रख सकते हो, आप इसको अप डायरेक्शन में रख सकते हो, आप इसको डाउन डायरेक्शन में रख सकते हो। ठीक है, आप इसको कहीं पर भी आप इसको ओरिएंटेड कर सकते हो, आपके इसमें कोई भी रिस्ट्रिक्शन नहीं होती। बस आपको ये चीज़ मेंशन करनी चाहिए, ये चीज़ ध्यान में रखनी चाहिए कि जो आपका पैटर्न है वो आपका ऑन ग्रेन लाइन पर हो। ठीक है, उसके बाद है हमारा थर्ड पॉइंट, लास्ट पॉइंट जो है हमारा, the nap slash either slash way marker is usually the most efficient mode yielding the highest fabric utilization. जो हमारा नैप आइदर वे जो मार्कर है, ये आमतौर पर ये सबसे ज़्यादा, ये सबसे अधिक आपका एफिशिएंट मोड है जो आपका एक हाईएस्ट फैब्रिक का यूज़ करने में, उसका यूटिलाइज करने में क्या करता है, ये आपको मदद करता है। ठीक है, जो आपका ये जो आइदर नैप आइदर वे जो है आपका एन ई डब्ल्यू, ये आपका सबसे ज़्यादा आप बोल सकते हो सबसे मोस्ट आपका मतलब आप बोल सकते हो ये सबसे ज़्यादा मोस्ट इफिशिएंट मोड है, सबसे अधिक कुशल ये आपका मोड है जो आपकी हाईएस्ट फैब्रिक यूटिलाइजेशन में आपकी मदद करता है। इसके बाद जो हमारा थर्ड पॉइंट है हम उसको डिस्कस करेंगे।
इसके बाद आता है ये हमारा थर्ड मोड, लास्ट मोड, कि जो हमारा मार्कर मोड है उसमें सबसे लास्ट मोड है आपका nap slash up and down, ठीक है। ये है हमारा सबसे लास्ट मोड, ठीक है। इसमें क्या बताया गया है, सबसे पहला पॉइंट है आपका the nap slash up slash down mode marker abbreviated N U D, इसको किस नाम से आप इसको बुला सकते हो, एन यू डी के नाम से, is more efficient than the nap one way marker but not as efficient as the nap either way marker. इसमें क्या चीज़ बोली गई है कि जो है आपका nap, nap up and down marker जो है, आप इसको किस नाम से बुला सकते हो, आप इसको एन यू डी के नाम से भी आप इसको बुला सकते हो। आपका नैप वन वे मार्कर की तुलना में ये बहुत ज़्यादा अधिक ये कुशल होता है। ये आपका नैप वन वे के उसमें ये क्या, क्या बताया गया है, ये आपका ज़्यादा इफ़िशेंट होता है, ठीक है। ये नैप वन वे मार्कर की तुलना में ये अधिक इफ़िशेंट है, लेकिन नैप आइदर वे मार्कर जितना ये कुशल नहीं है, उसके जितना ये इफ़िशेंट नहीं है। इसमें ये चीज़ बताई गई है कि ये आपका जो नैप अप एंड डाउन जो है ये आपका नैप वन वे से तो ज़्यादा इफ़िशेंट है, लेकिन आपके नैप आइदर वे से ज़्यादा इफ़िशेंट नहीं है। इसकी जो पहली लाइन है आपका उसमें यही चीज़ बताई गई है कि जो आपका नैप, नैप अप डाउन जो है, नैप अप एंड डाउन जो आपका मार्कर है, ये आपका नैप वन वे से तो इफ़िशेंट है, उससे तो कुशल है, लेकिन आपका नैप आइदर वे से ज़्यादा इफ़िशेंट नहीं है, उससे ज़्यादा कुशल ये नहीं है। इसके बाद बात करते हैं आपके सेकंड पॉइंट की। In order to get a better fit between the pattern comma alternating size of pattern are oriented in opposite direction. इसमें क्या चीज़ बोली गई है कि ये आपके पैटर्न के बीच एक बेहतर फिट होने के लिए पैटर्न के जो आपके जो ये आप बोल सकते हो जो आपके पैटर्न के ऑल्टरनेटिव, ऑल्टरनेटिव जो आपके साइज़ है, साइज़ के जो आपके पैटर्न है उनको किस दिशा में रखा जाता है, उनको आप अपोजिट डायरेक्शन में रखते हो एक अच्छे फिट के लिए, ठीक है। इसमें यही चीज़ बोली गई है कि in order to get a better fit between the pattern, अगर आप इसको पैटर्न को एक बेटर फिट में अगर आप देखना चाहते हो तो आपको इसको किस तरीके से रखना चाहिए, ओरिएंट Alternating size of pattern are oriented in opposite size. जो भी आपके जो ये पैटर्न जो आपके अल्टरनेटिव साइज के हैं उनको आप एक अपोजिट डायरेक्शन में आप उनको क्या करते हो, ओरिएंट करते हो, उनको आप रखते हो, तभी आपको पैटर्न के बीच में क्या मिलता है, एक बेटर, एक अच्छा आपको उनके बीच में क्या मिलता है, एक बेटर फिट जो है आपको इसमें देखने के लिए मिलता है आपके पैटर्न के बीच में। ठीक है, जैसे कि आपके इसमें पैटर्न में दिखाया गया है कि इनको क्या, किस तरह के, इनको अपोजिट डायरेक्शन में रखा हुआ है, एक दूसरे के अपोजिट डायरेक्शन में इनको रख के क्या किया है, इनको अरेंज किया गया है। तो आपका जो nap one, nap up and down जो आपका मोड है, इसमें क्या करते हैं, आपके जो पैटर्न होते हैं इनको क्या करते हैं, इनको एक दूसरे के अपोजिट डायरेक्शन में इनको रखा जाता है, जिससे आपके पैटर्न के बीच में क्या देखने को मिले, एक बेटर फिट आपको देखने के लिए मिले। ठीक है, और इसमें ये चीज़ क्या चीज़ बताई गई थी कि जो आपका नैप वन एंड डाउन जो मार्कर है इसको आप बोल सकते हो एन यू डी के नाम से। और ये क्या, इसमें क्या चीज़ बताई बताई गई है कि ये आपके नैप वन मार्कर से ये ज़्यादा इफ़िशेंट होता है, लेकिन आपके नैप आइदर वे से ये कम इफ़िशेंट होता है। ठीक है, ये आपका इसमें बताया गया है। अब हम बात करते हैं इसके लास्ट पॉइंट की। This method is yield moderately good fabric utilization and good quality. इसमें ये चीज़ बताई गई है कि यह जो आपका मेथड है ये मध्य रूप से अच्छे कपड़े के यूज़ के लिए, जो आपका एक गुड फैब्रिक यूटिलाइजेशन के लिए या फिर आप बोल सकते हो एक गुड क्वालिटी के लिए ये बनाया जाता है। ये मेथड आपका किसके लिए बनाया जाता है, जिससे ये मेथड आपका सबसे ज़्यादा जो यूज़ किया जाता है ये जो आपके मध्य रूप से जो आपके गुड फैब्रिक जो आप यूटिलाइज़ करते हो उसके लिए ये बनाया जाता है, आपके अच्छे कपड़े के उपयोग के लिए, या फिर आप बोल सकते हो आपके जो अच्छी जो गुणवत्ता वाले जो आपके कपड़े होते हैं, गुड क्वालिटी के जो आपके कपड़े होते हैं, उनको बनाने के लिए इस मेथड का यूज़ किया जाता है। तो ये थे आपके तीन मेथड मोड की आपका जो मार्कर मोड है वो कितने टाइप्स के होता है। ये आपके थ्री टाइप्स का होता है। आपका इसमें सबसे पहले है आपका नैप, आपका नैप वन वे मोड, दूसरा था आपका नैप आइदर वे मोड और थर्ड है आपका nap up and down mode. तो हमने इसमें पढ़ा कि आपके तीन मोड होते हैं, ठीक है, जिसमें आपका फर्स्ट वन में आप डाउन डायरेक्शन में रखते हो, ठीक है, सेकंड वाले में आप क्या करते हो, आप इसको या तो आप इसको ऊपर किस डायरेक्शन में रख सकते हो या आप इसको नीचे के डायरेक्शन में रख सकते हो। जिस तरीके से आपका जो पैटर्न है वो अच्छी तरीके से फिक्स हो, आप उसको उस डायरेक्शन में आप अपना जो आप मार्किंग करते हो उस डायरेक्शन में आप उसको रख के कर सकते हो। थर्ड है, थर्ड में आपने क्या पढ़ा कि हम इसको अपोजिट डायरेक्शन में रखते हैं। जो हमारा अल्टरनेटिंग जो साइज़ ऑफ पैटर्न होते हैं हम उनको क्या करते हैं, हम उनको अपोजिट डायरेक्शन में रखते हैं, ठीक है, जिससे हमारे जो पैटर्न है उनके बीच में हम लोगों को, हम लोगों को क्या देखने को मिलता है, एक बेटर फिट, एक अच्छा बेहतर फिट आप बोल सकते हो देखने को हम लोगों को मिलता है। तो ये थे हमारा कि हमारा मार्कर मोड कितने टाइप से होते हैं। अब हम बात करेंगे स्प्रेडिंग के बारे में।